Hello friend, this is Ruchi and welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मैगी के पकौड़े। तो फिर आइए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। मैगी के पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए मैगी। मैंने यहाँ पर दो packet Maggi ली है, आप एक packet का भी बना सकते हैं। फोर कप वाटर लेंगे, वाटर को बॉईल होने के लिए रख देंगे। बस वाटर हमारा हल्का सा बॉईल होने लगा, इसमें हम अपनी मैगी डाल देंगे। ये बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, खासकर ये बच्चों को बहुत पसंद आता है, इसलिए आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैगी हमारी पक चुकी है। इसको 80 टू 90 परसेंट ही पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे। इसको एक छलनी में निकाल लेंगे और हल्का सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। मैगी हमारी ठंडी हो चुकी है, इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। एक katori besan लेंगे, फोर table spoon Suji लेंगे, दो छोटी pyaj Barik kati, दो हरी मिर्च और Dhaniya patti. प्याज डाल देंगे, हरी मिर्च डाल देंगे, Dhaniya patti डाल देंगे, एक छोटी चम्मच haldi powder, एक छोटी चम्मच lal mirch powder, आधी छोटी चम्मच jeera powder, आधी छोटी चम्मच garam masala, आधी छोटी चम्मच chat masala, आधी छोटी चम्मच khatai powder. नमक अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हाथों से मिक्स करेंगे। ये हमारा मिक्स हो चुका है। इसमें मैगी मसाला ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पर दो packet Maggi ली थी, इसलिए दो मैगी मसाला डाल रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स करके एक डो तैयार कर लेंगे। बस हमारा डो तैयार है। हाथों में हल्का सा ऑयल लगाएंगे और इसकी हम बॉल्स तैयार कर लेंगे। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। बॉल बना लेंगे। कढ़ाई में ऑयल रख देंगे गरम होने के लिए। ऑयल हमारा गरम हो चुका है, इसमें हम बॉल डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और चारों तरफ से चलाते हुए अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। इसको फ्राई करने में बिल्कुल ही जल्दबाजी नहीं करेंगे, नहीं तो ये अंदर से कच्ची रह जाएंगी और इनका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। बॉल्स हमारी फ्राई हो चुकी हैं, इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
बाकी बची हुई बॉल्स भी डाल देंगे और इनको भी फ्राई कर लेंगे। चारों तरफ से चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इनको हम फ्राई करेंगे। बॉल हमारी फ्राई हो चुकी हैं, इनको भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। मैगी पकौड़ा हमारे तैयार हैं। इसको आप टोमेटो सॉस, ग्रीन चटनी या फिर चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। Thank you.